नमस्कार दोस्तों, इन्वायरमेंट साइंस के सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म Envirocademy पे मैं सत्येंद्र चौधरी आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे आज हम बात करेंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं प्लास्टिक वेस्ट पे। तो इससे पहले हमने हजार्डस वेस्ट पे बात की, ई वेस्ट पे बात की, और मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों ने वो लेक्चर देखे होंगे और आपको समझ में आए होंगे। अगर हम अपनी बेसिक लाइफ में देखते हैं तो प्लास्टिक का बहुत ज़्यादा महत्व है। बहुत सारी चीज़ें जो हैं, जो पहले कांच की बोतलों में आती थी, वो अब प्लास्टिक की बोतलों में आती है। फर्नीचर पहले लकड़ी के बनाए जाते थे, अब उसमें प्लास्टिक का योगदान बहुत ज़्यादा हो गया है। हमने स्टील का रिप्लेसमेंट में प्लास्टिक शुरू कर दिए। बहुत सारे मेटल्स को बहुत सारी चीज़ों में, पैकिंग में, हम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में प्लास्टिक का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम अपना लेक्चर जो शुरू करेंगे वो यहाँ से शुरू करेंगे कि प्लास्टिक क्या होती है, फिर प्लास्टिक को हम कैसे कैटेगराइज कर सकते हैं, फिर उनके कॉमन सोर्सेज कौन से हैं, फिर उनसे कौन से इन्वायरमेंटल इशू होते हैं, और हम प्लास्टिक को कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो जैसा मैंने बताया, सबसे पहले हम बात करेंगे प्लास्टिक क्या होती है। तो प्लास्टिक जो है बेसिकली पॉलीमर्स होते हैं, ठीक है, और हर प्रोडक्ट के लिए वो अलग होते हैं। प्लास्टिक जो है वो पॉलीमर से मिलके बनते हैं और हर प्रोडक्ट पैकिंग के लिए जो प्लास्टिक बनेगी उसका अलग नेचर होगा, ठीक है। दूध के पैकिंग के लिए जो चीज़ बनेगी उसका अलग नेचर होगा। हर प्लास्टिक जो है एक अलग तरीके की होती है, इसीलिए इसको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हमने याद कर लेना है कि भाई जो वो होती है वो हर प्रोडक्ट के लिए डिस्टिंक्ट होती है। बनते कैसे हैं? तो जो हमारे बेसिक हाइड्रोकार्बन्स हैं, लाइक आपका मीथेन, इथेन, इन सबको हम कन्वर्ट करते हैं लॉन्ग चेन मॉलिक्यूल्स में, जिनको हमने क्या कहा, पॉलीमर कहा। प्लास्टिक जो है बेसिकली आपके हाइड्रोकार्बन से बनते हैं और ये क्या हुआ है, लॉन्ग चेन मॉलिक्यूल्स हैं। जो केमिस्ट्री के स्टूडेंट हैं वो इसको आ, बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे कि मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, पॉलीमर्स क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं। बट बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए डेफिनेशन में इतना जान लेना काफ़ी है कि भाई जो ये है आपकी प्लास्टिक प्रोडक्ट हैं वो हाइड्रोकार्बन से मिलके बनते हैं और जो बेसिकली क्या होते हैं आपके मीथेन, इथेन इस टाइप के जो हैं, और इनको हमने लॉन्ग चेन पॉली मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर देना, जिनको हमने पॉलीमर कहा।
आ, क्या पॉलीमर नेचुरल भी होते हैं? बिल्कुल होते हैं जी, ठीक। आपके सेलुलोज, स्टार्च और नेचुरल रबड़, इन सबसे आपके क्या नेचुरल पॉलीमर्स बनाए जाते हैं। बट अगर आप बात करो प्लास्टिक की, तो प्लास्टिक में केवल और केवल सिंथेटिक मटेरियल वाले पॉलीमर ही आएंगे, नेचुरल नहीं आएंगे इसमें। ये तो हुआ सिंपली हमने इसके नेचर के हिसाब से बात कर ली भाई, आप सिंथेटिक पॉलीमर और नेचुरल पॉलीमर। बट यहाँ पे आपको याद रखने वाला पॉइंट क्या है कि केवल सिंथेटिक पॉलीमर ही को ही हम प्लास्टिक कहेंगे। इसके अलावा हम प्लास्टिक को उनके बिहेव, जब उन्हें गर्म करते हैं, गर्म करने पे वो कैसा बिहेव करते हैं, इसके बेसिस पे दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं बच्चों। पहला हुआ आपका थर्मोप्लास्टिक और दूसरा हुआ थर्मोसेट। थर्मोप्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक जो हैं ये वो प्लास्टिक हैं जो गर्म करने पे सॉफ्ट हो जाती हैं और उनको आप डिफरेंट डिफरेंट शेप में चीज़ें बना सकते हो, like P E T, H D P E, L D P E, P P, P V C, P S. ये सब क्या हैं? ये सब आपके थर्मोप्लास्टिक के एग्जाम्पल हैं। इसका मेन कैरेक्टर क्या है कि जब आप इन्हें गर्म करते हो तो ये गर्म करने पे सॉफ्ट हो जाते हैं और आप इनसे डिफरेंट डिफरेंट शेप की चीज़ें बना सकते हो। लगभग 80% जो प्लास्टिक है वो थर्मोप्लास्टिक है। दूसरी कैटेगरी जो है वो है थर्मोसेट। थर्मोसेट क्या है? जब आप इनको गर्म करते हो, हीट करते हो, तो ये सॉफ्ट नहीं होते, ये डिकम्पोज हो जाते हैं। ठीक है, ये सॉफ्ट नहीं होंगे, ये डिकम्पोज हो जाएंगे, यानी कि डिकम्पोज होके ये क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो ये जो प्लास्टिक है थर्मोसेट, ये लगभग 20% जो आपकी रेस्ट, आपकी जो प्लास्टिक बची है उस वो होती है। इसका नुकसान क्या है भाई? जो चीज़ गर्म करने पे आपके डिकम्पोज हो रही है वो डेफिनेटली रिसाइकिल तो हो नहीं सकती, यानी कि एक बार आप इससे चीज़ें बना लोगे तो वो बेकार है, उसको आप फेंकना ही पड़ेगा। उसको डिकम्पोज के होने के नेचर की वजह से आप उसे कुछ और नहीं बना सकते। एक तो ये चीज़ होगी। दूसरी चीज़, कि भाई चलो ठीक है, उसको तो हम रिसाइकिल नहीं कर सकते मान लिया, बट बाकी चीज़ों को हम रिसाइकिल कर सकते हैं। बट अगर क्या होगा कि एक सेग्रीगेशन प्रोसेस में थर्मोसेट और थर्मोप्लास्टिक जो है वो अच्छे से अलग नहीं हो पाए। मान लीजिए बीस हज़ार बोतलें जो हैं वो आपकी थर्मोप्लास्टिक की हैं और आपकी पाँच छः बोतलें उसमें आ गई थर्मोसेट की, तो वो क्या होगा, ये जो थर्मोसेट वाली प्लास्टिक है ये भाई पिघल जाएगी, डीकम्पोज हो जाएगी और डीकम्पोज होने के बाद में वो पूरा का पूरा जो बैच हम तैयार कर रहे हैं उसको ख़राब कर देगी और हो सकता है जो अपने मशीन है उसमें चिपक जाए। तो ये जो थर्मोसेट प्लास्टिक हुई बेसिकली ये आपके रिसाइकलिंग में भी बाधा उत्पन्न कर देती है। इस टाइप से खुद तो रिसाइकिल होती ही नहीं है, बट अगर अच्छे से सेग्रीगेट ना किया जाए प्लास्टिक को तो ये अदर प्रोडक्ट जो है प्लास्टिक के उनके रिसाइकलिंग में भी बाधा उत्पन्न करेगी। अगर हम बात करें मोस्ट कॉमनली हम कौन कौन सी प्लास्टिक यूज़ कर रहे हैं, तो polyethylene terephthalate PET, high density poly polythene, ठीक है, पॉलीथाइलिन, लो डेंसिटी आपकी पॉलीथाइलिन, इन सब चीज़ों से आपकी ज़्यादातर प्लास्टिक बनाई जा रही हैं। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने आ, जो क्लासिफिकेशन दी है उस क्लासिफिकेशन के अनुसार ये आ, प्लास्टिक जो हैं इस कहिए कि इस टाइप की जो प्लास्टिक है वो सबसे ज़्यादा हमारी यूज़ होने वाली प्लास्टिक्स हैं। तो यहाँ तक मुझे लगता है कि सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी कि प्लास्टिक क्या है, आप प्लास्टिक को आप कैसे क्लासीफाई कर सकते हो और कौन सी प्लास्टिक ऐसी हैं जो हम ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। अब बात करते हैं सोर्सेज की। तो जैसे जैसे हमने तरक्की की है, जैसे जैसे हमारी डेवलपमेंट हुई है या शहरीकरण हुआ है, उसके साथ साथ प्लास्टिक का जो प्रोडक्शन है वो भी इंक्रीज़ हुआ है। और जब प्लास्टिक प्रोडक्शन की वजह से प्लास्टिक प्रोडक्ट हमने ज़्यादा यूज़ किए हैं तो डेफिनेटली वेस्ट भी ज़्यादा ही जनरेट हुआ है। प्लास्टिक जो है नो डाउट लाइट वेट है, ड्यूरेबल है, तो इसे यूज़ करना में बड़ी आसानी होती है।
पहले हमने एक चीज़ बनाई, उसके हमने फ़ायदे देखे, बट फ्यूचर में उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा ये हमने आ, किसी भी चीज़ का ज़्यादातर नहीं देखा है। अब तो आज देखना शुरू कर दिया है कि भाई इसका फ्यूचर में कोई नेगेटिव इफ़ेक्ट तो नहीं है। वैसे ही हमने प्लास्टिक के साथ किया, प्लास्टिक हमने बहुत अंधाधुंध प्रोड्यूस की, उससे बहुत सारा वेस्ट जो है वो आपका अब, अब उत्पन्न हो गया है, उसको मैनेज करना बहुत मुश्किल हो रहा है। हर चीज़ में प्लास्टिक है भाई जी। अगर हम बात करें कि पूरी प्लास्टिक में सबसे ज़्यादा योगदान किसका है, तो वो है हम लोगों का, यानी कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक। पचास प्रतिशत, फिफ्टी परसेंट जो प्लास्टिक है वो है सिंगल यूज़ प्रोडक्ट से उत्पन्न होने वाली प्लास्टिक। फॉर एग्जांपल बॉटल्स होगी, प्लास्टिक बैग हो गए, पैकिंग मटेरियल हो गए, even plate, cup, straw, spoon, fork, ये सभी भी आजकल प्लास्टिक के आने शुरू हो गए हैं। पहले हम प्लेट किसकी यूज़ करते थे, या तो कांच की प्लेट यूज़ करते थे या किसी मेटल की यूज़ करते थे। अगर हमने रीयूज़ प्लेट भी यूज़ करनी होती थी तो भाई पत्तों से बनी हुई प्लेट यूज़ कर लेते थे। वैसे ही स्ट्रॉ की बात करें हम, पहले स्ट्रॉ कम यूज़ करते थे, करते ही नहीं थे। और स्पून, स्पून भी हमारी मेटल की बनी होती थी, ठीक है। वैसे ही हमारे फोक भी मेटल के बनी होती थी। बट आजकल क्या हो रहा है, सब कुछ प्लास्टिक हो गया। तो जैसे मैंने बताया पचास प्रतिशत प्लास्टिक जो है वो सिंगल यूज प्रोडक्ट से उत्पन्न हो रही है। और उसके बेस्ट सुटेबल एग्जांपल मैंने आपको बताए, बोतल होगी, plastic bag, packaging material, plate, cup, straw, spoon, fork, ये सब जो हैं आपके सिंगल यूज़ होने वाली चीज़ों में आते हैं। बट इससे भी ख़तरनाक जो चीज़ हो रही है वो ये हो रही है कि भाई ऐसा वेस्ट जिसको हम क्वान्टिफाई भी नहीं कर सकते, सिंगल यूज़ वाला। फॉर एग्जांपल कि भाई आप सब्जी वाले से आ, सब्जी ली, एक बैग ले लिया, फिर इधर से एक भाई जी आए, उन्होंने कहा कि भाई एक मेरे को पान मसाला दे दे। उसने पान मसाला लिया, उसको मुंह में डाला, पैकेट फेंक दिया। इसके अलावा एक छोटा बच्चा आया, मेरे को टॉफ़ी चाहिए जी, टॉफ़ी का रैफर, वो भी प्लास्टिक, ठीक है। इसके अलावा घरों में हम शैम्पू यूज़ कर रहे हैं, वो भी शीशे में यूज़ कर रहे हैं। इसके अलावा साबुन यूज़ किया, वो भी प्लास्टिक का। तो आप देख रहे हैं कि ये छोटे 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 छोटी जो चीज़ हैं जिनको कलेक्ट करना, क्वांटिफाई करना बहुत ही मुश्किल है। ये सब भी सिंगल यूज़ में आते हैं आपके प्लास्टिक में। बहुत सारे ऐसे फिर आ, मैंने एग्जांपल आपको बता ही दिए हैं कि प्लास्टिक जो है लगभग पचास प्रतिशत जो है सिंगल यूज से उत्पन्न हो रही है।
बाकी लार्ज स्केल पे जो प्लास्टिक हम यूज़ कर रहे हैं, प्लास्टिक के फर्नीचर हो गया, ठीक है, आपके रेफ रेफ्रिजरेटर वो प्लास्टिक के, और आपका जो मोटर बाइक है उसमें प्लास्टिक कितनी ज़्यादा है, व्हीकल में कितनी ज़्यादा, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं प्लास्टिक तो जहाँ देखो वहाँ पे प्लास्टिक है। तो ये हुए आपके मेन सोर्सेज। अब हम बात करेंगे इसके कॉन्सिक्वेंसेस के, यानी कि इससे इन्वायरमेंट पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है। तो सबसे पहले अगर हम प्लास्टिक को एकदम से देखते हैं तो हमारे दिल में, दिमाग में क्या इफेक्ट आता है कि भाई ये डिग्रेड नहीं होगा, यानी कि ये नॉन बायोडिग्रेडेबल, ठीक है। अब ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है तो बहुत लंबे समय तक रहेगा। फिर आ, दूसरी चीज़ कि भैया ये जो चीज़ है प्लास्टिक, एक बार हमने मोस्ट ऑफ the time क्या होता है कि वन यूज़ करते हैं, सिंगल यूज़, ठीक है। एक तो हो गया सिंगल हैंड यूज़, एक हो गया सिंगल यूज़ की एक बार यूज़ किया और वो फेंक दिया, तो ये दूसरी चीज़ आई। अब स्टील की प्लेट तो नहीं फेंकोगे भाई, वो तो वॉश करनी पड़ेगी। स्टील की चम्मच, मेटल की चम्मच जो है वो भी नहीं फेंकोगे, बट प्लास्टिक की चम्मच, स्पून को फेंकना तो बड़ा आसान है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए एक नंबर ऑफ the consequences हमारे माइंड में आते हैं। शुरू से चलते हैं। सबसे पहले हमने प्लास्टिक को बनाया। जब हमने उसको बनाया तो वहाँ पे धुआँ निकला, बहुत सारे इमिशंस हुए, एयर पोल्यूशन हो गया। इसके अलावा हमने पहले पॉलीमर बनाए, पॉलीमर बनाने के बाद में से धुआँ निकला, पॉलीमर बनाने के बाद में हमने उससे डिफरेंट चीज़ें बनाई, वो भी एक थर्मल प्रोसेस ही होगा, यानी कि उसे गर्म करके मोल्ड करके कुछ और बनाएंगे, उससे भी गैस निकलेंगी। उसके बाद में हमने उनको प्लास्टिक को फेंक दिया। फेंकने के बाद में क्या होगा, कुछ लोग इकट्ठा करके आग लगा देंगे जी। आग लगाई, फिर से धुआं निकला, carbon monoxide, carbon dioxide, chlorine, आपके hydrochloric acid, dioxin, furans, amines, आपके benzene, acetaldehyde, a number of the आपकी गैसेस का मिक्सचर निकलेगा जो कि बहुत टॉक्सिक है। इसके अलावा जब हम प्लास्टिक बनाते हैं, लाइक आपके हाई डेंसिटी वाली, लो डेंसिटी वाली प्लास्टिक यूज़ करते हैं, उसमें बहुत सारे हम एडिटिव्स डालते हैं, लाइक आपके लेड हो गया, कैडमियम हो गया, ये पिगमेंट में यूज़ होते हैं, तो ये फिर से टॉक्सिक हैं।
आपने इस टाइप की प्लास्टिक को डंप कर दिया, डंप करने के बाद में बारिश हुई, बारिश से जो उनके अंदर जो आपके पोली ये थे, पिगमेंट थे, वो डिज़ोल्व हो गए, डिज़ोल्व होके वो लीच आउट हो गए, लीच आउट होने के बाद में उसने ग्राउंड वाटर को पोल्यूट कर दिया। इसके अलावा कि भाई आपने आ, बहुत सारी प्लास्टिक जो है वो शहरों में ज़्यादातर मैंने देखा है, एक प्रचलन है कि अपने घर से लोग कूड़ा निकालते हैं, कूड़ा निकाल के अगर को, उसको पिक करने वाला कोई नहीं आता तो आप पॉलीथीनें भर देते हैं उसको, ठीक है, सारा का सारा चाहे बायोडिग्रेडेबल है या डिग्रेडेबल है उसको एक पॉलीथीन में भर देंगे और पॉलीथीन में भर के या तो बाहर सड़क पे फेंक देंगे या नाले में फेंक देंगे। अपने घर से निकालेंगे और अपने घर के बाहर जो सामने एक नाला जा रहा है उसमें फेंक देंगे या फिर ऐसे ही बाहर फेंक देंगे। बाहर फेंक देंगे तो क्या होगा, अब उसके अंदर कुछ खाने पीने का सामान है तो जो आपके कैटल्स हैं, एनिमल्स हैं बेचारे, उनको स्मेल आएगी खाने की, वो तो उसे खाना चाहेंगे बट वो खा नहीं पाएंगे क्योंकि वो तो प्लास्टिक की एक पॉलीथीन में पैक है। तो कोई भी काऊ, कोई भी एनिमल जो अब ऐसे घूमते रहते हैं उसको खा लेंगे, वो प्लास्टिक खाने से उनकी धीरे धीरे प्लास्टिक इकट्ठा उनके अंदर हो जाएगी, उनकी डेथ हो जाएगी। ऐसे अपने नाली में फेंक दिया, नाले में फेंक दिया तो वो चोक हो जाएगा। चोक होगा तो सिंपल सी चीज़ है, उसमें बहुत सारी स्मेल होगी, स्मेल होगी, बैक्टीरिया पैदा होंगे, वो आपके हेल्थ को नुकसान पहुंचाएंगे। हमने ऐसे ही जो नाला है वो रिवर में गिर रहा है, रिवर जो है ओशन में गिर रही है, तो ओशन जो है धीरे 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 भर गया है प्लास्टिक से। तो ये भी आपका एक बहुत बड़ा कॉन्सिक्वेंसेस है प्लास्टिक वेस्ट का। तो इस टाइप से अगर आप देखें तो कितने सारे कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो प्लास्टिक की वजह से होते हैं, कितने सारे एनवायरमेंटल इश्यूज जो हैं प्लास्टिक की वजह से होते हैं। और जितना प्लास्टिक हम यूज़ कर रहे हैं उसका फिफ्टी परसेंट जो है वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक से आ रहा है। यानी कि अगर हम सिंगल हैंड पे सिंगल यूज़ प्लास्टिक पे आ, अपना ज़्यादा ध्यान देंगे, उसको कम्प्लीटली बैन कर देंगे, तो जितना प्लास्टिक हम यूज़ कर रहे हैं उसका पचास प्रतिशत प्लास्टिक हम यूज़ करेंगे। और जो बाकी का जो प्लास्टिक है, जो बड़ा प्लास्टिक है, आ, वो रिसाइकिल होता है most of the time. But जो ये चीज़ ऐसे मैंने आपको बताई, छोटी छोटी जो चीज़ें ये रिसाइकिल नहीं होती हैं और ये सिंगल यूज़ की चीज़ें हैं। इसके अलावा आपको ये भी देख सकते हो सोयल पोल्यूशन होता है इसकी वजह से, water pollution, soil pollution, air pollution, ये सब केवल प्लास्टिक के प्रोडक्शन से लेके उसके डी डिस्पोज करने तक जो है, जो है उत्पन्न होते हैं। अब हम कर क्या सकते हैं? हम भाई इसको मैनेज करने की कोशिश कर सकते हैं। इसको मैनेज करने की कोशिश में हमने क्या-क्या चीज़ किया, ठीक है। बेसिकली हम इसका लैंडफिल कर सकते हैं और इसको इंसिनरेट कर सकते हैं। ये तो चीज़ हुई आपके डिस्पोज करने की, बट इसके अलावा और क्या किया जा सकता है? रिसाइकिल किया जा सकता है। रिसाइकिल करने के लिए क्या करना पड़ेगा? इसको रिसाइकिल करने के लिए हमें इसको सेग्रीगेट करना पड़ेगा। सेग्रीगेट जो है वो कैसे करेंगे हम? On the behalf of the different type of plastic, जैसे मैंने बताया थर्मोप्लास्टिक एंड थर्मोसेट। तो थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेट को हम सेग्रीगेट करेंगे। अगर थर्मोसेट जो है थर्मोप्लास्टिक के साथ मिक्स होगी तो उसे रिसाइकिल करना बहुत ही मुश्किल होता है दोस्तों। अब हम इसके अलावा और क्या कर सकते हैं? इसके लिए हम प्लास्टिक को एज ए फ्यूल यूज़ कर सकते हैं। एज ए फ्यूल कैसे यूज़ करेंगे? बहुत सारे ऐसे टेक्निक आ रही हैं, जैसे कि आज का प्लाज्मा पायरोलाइसिस और आपका लिक्विड फ्यूल हम प्लास्टिक से बना सकते हैं। इसके अलावा हम और क्या कर सकते हैं इसका? आ, रोड कंस्ट्रक्शन में भी प्लास्टिक यूज़ हो रही है। इसको हम अपना जो रोड बनाने के लिए बिटुमिन यूज़ करते हैं उसके साथ में मिक्स करते हैं, मिक्स करके उसके साथ में रोड बनाई जा सकती है। इसके अलावा सीमेंट प्लांट जो है वहाँ पे इसका यूज़ होता है दोस्तों, ठीक है, एज ए फ्यूल वो उसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है? सबसे पहले हमें प्लास्टिक को सेग्रीगेट करना है। कलेक्शन तो होगा ही होगा, कलेक्ट किया, कलेक्ट करके हमने उसको सेग्रीगेट किया, सेग्रीगेट करके हमने उसको अलग-अलग आप उसमें प्लास्टिक की कैटेगरी में जिस टाइप का भी वो था सेपरेट कर लिया। फिर देखा कि भाई इसका हम क्या कर सकते हैं, ये कहाँ रिसाइकिल हो सकता है। रिसाइकिल अगर नहीं हो सकता तो क्या इससे हम फ्यूल बना सकते हैं? अगर हम उससे फ्यूल भी नहीं बना सकते, रिसाइकिल भी नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, तो अल्टीमेटली क्या करेंगे इसका डिस्पोजल। डिस्पोजल की दोनों टेक्निक मैंने यहाँ पे बताई है, लैंडफिल और इंसिनरेटर। लैंडफिल करोगे तो क्या प्रॉब्लम होगी, इंसिनरेट करोगे तो क्या प्रॉब्लम होगी, ये चीज़ भी आपने देख लेनी है।
तो अगर आप लैंडफिल कर रहे हो तो डेफिनेटली प्लास्टिक जैसा जो वेस्ट है वो बल्कि है, बल्कि मतलब वॉल्यूम ज़्यादा होता है उसका, उसको कंपैक्ट करना मुश्किल होता है, तो वो ज़्यादा जगह लेगा। इसीलिए सबसे पहले तो हमने ये चीज़ देख लेनी है कि भाई कम से कम जो वेस्ट है वो लैंडफिल में जाए। फिर उसके बाद में जो उनमें बताया कि पिगमेंट होते हैं, पिगमेंट में आपका कैडमियम होता है, लेड होता है, वो लीच आउट हो सकते हैं। तो आपका आ, ये देख लेना है कि भाई कोई ऐसा पिगमेंट वाली चीज़ें जो हैं वो हम लैंडफिल तो नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा उनके साथ में अदर टाइप का बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो है वो नहीं मिक्स होना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक जो है वो डिग्रेडेशन के रेट को स्लो डाउन कर देता है दोस्तों। ये तो हुई बात लैंडफिल की। इंसिनरेट करेंगे, इंसिनरेट करेंगे तो मैंने आपको बताया बहुत सारी आपकी गैसेस रिलीज होंगी, like H C L, dioxin, furans, ये सब क्या ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आ जाती हैं। जब आपको वो स्लाइड आप पढ़ोगे जो मैंने अभी पीछे आपको दिखाई है, जिसमें आ, मैंने बताया कि प्लास्टिक जो है अब बेसिकली कितने टाइप की होती है, दो टाइप की होती है, थर्मोसेट एंड थर्मोप्ला थर्मोप्लास्टिक। एट्टी परसेंट जो है थर्मोप्लास्टिक है। तो अब हम उसको रिसाइकिल आप कर रहे हो तो रिसाइकिल करने के टाइम पे भी आपने उसको हीट किया, हीट करने पे आपकी गैसेस निकली, तो उन गैसेस में आपके जो बेसिक कॉम्पोजिशन है गैसेस का, उसमें कौन कौन सी गैसेस हैं, जैसे मैं <coughs> सॉरी जैसे मैंने बताया डाइऑक्सिन एंड फ्यूरोन्स आपके आए, तो ये सब क्या है, बहुत ही टॉक्सिक हैं। H C L hydrochloric acid, ये भी बहुत ख़तरनाक चीज़ है, ये आपके एसिड रेन कॉज करेगी। कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड से क्या होगा आपका, आ, ये सी ओ टू जो है इसकी हीमोग्लोबिन के साथ रिएक्ट करने की एफिनिटी ज़्यादा होती है और ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन जो है वो आपके खून में, ब्लड में ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी कर देता है। तो इस टाइप से आपने चीज़ें देखनी है बड़े ध्यान से। जो चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बताई हैं उनको ध्यान से सुन के आप जो आ, कहीं से भी पढ़ोगे उसको एक एक फ्रेमवर्क में याद करना, what is the plastic, type of the plastic, उसके बाद में सोर्सेज ऑफ द प्लास्टिक, उसके बाद में consequences of the plastic and then management and disposal of the plastic. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जितने पॉइंट्स हमने यहाँ पे अभी डिस्कस किए हैं आप सभी को वो पॉइंट्स क्लियर होंगे और आप लोग मेहनत से पढ़ रहे होंगे। मैं भी कोशिश करूँगा कि मैं और लेक्चर इस पे बनाऊँ। दोस्तों सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मेरी बेस्ट विशेज़ आपके साथ में। God bless you. Thank you दोस्तों।